नमस्कार, हस्तमैथुन के चलते उत्पन्न होने वाली समस्या और उसके समाधान की श्रृंखला के तीसरे वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। कल के वीडियो में हमने ये जाना कि हस्तमैथुन के चलते क्या इरेक्टाइल डिसफंक्शन अर्थात लिंग में तनाव की समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही रोचक जानकारी आपको उस वीडियो में देखने को मिलेगी। आज के इस वीडियो में हम तीसरी समस्या के बारे में बात करने का प्रयास करेंगे जो आमतौर पर मानी जाती है कि हस्तमैथुन के चलते उत्पन्न होती है और वो है याददाश्त की कमी। ऐसा कहा जाता है कि हस्तमैथुन के चलते सामान्य तौर पर मानसिक अस्थिरता, जिसमें याददाश्त की कमी, घबराहट, बेचैनी जैसी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती है। जी हाँ, ऐसा निश्चित तौर पर संभव है, परंतु जैसा मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि हमारे समाज में इन सब बातों को बहुत बुरे नज़रिए से देखा जाता है, बुरा माना जाता है, तो स्वाभाविक तौर पर ऐसा करने के पश्चात हमारे मन में अपराध बोध उत्पन्न होता है और यही मानसिक समस्याओं का कारण बनता है। सामान्य तौर पर हस्तमैथुन के चलते नहीं बल्कि हस्तमैथुन करने की ग्लानि और अपराध बोध के चलते ऐसी समस्या उत्पन्न होती है। और जैसा मैंने आपको कल भी बताया था कि अपराध बोध भी सामान्य तौर पर खुद से उत्पन्न नहीं होता। विशेष तौर पर आजकल यूट्यूब वगैरह के ऊपर इससे जुड़े वीडियो को देखकर या उल्टी सीधी जगह से जानकारी लेकर, खास तौर पर अपने बेवकूफ़ दोस्तों से उल्टी सीधी बातें सुनकर या फिर उल्टी सीधी जगह से कुछ भी पढ़कर मन में ग्लानि उत्पन्न होना प्रारंभ हो जाता है, जिसके चलते आमतौर पर यह समस्या देखने को मिलती है। हालाँकि मैं यहाँ एक बात निश्चित तौर पर साफ कर देना चाहूँगा, मैं किसी भी प्रकार से हस्तमैथुन को सही नहीं ठहरा रहा हूँ, पर जो गलत धारणाएँ हैं, जो भ्रांतियाँ हैं, उनका मन से दूर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हालाँकि कुछ कमज़ोर मन वाले व्यक्ति ज़रूर यहाँ इस प्रकार की मानसिक समस्याओं से पीड़ित होते देखे जाते हैं और यही अपराध बोध धीरे-धीरे बहुत से लोगों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या का कारण बन सकता है। क्योंकि अगर किसी के सर के ऊपर आप बंदूक रख के ये कहें कि मन में इच्छा लेके आइए, तो ऐसा संभव ही नहीं है। और अगर किसी प्रकार से मन में इच्छा उत्पन्न हो भी जाए तो तनाव आते ही मन में वही विचार दौड़ना प्रारंभ हो जाएगा कि मुझमें तो दिक्कत है, मुझमें तो कमी है। और जिस समय आपका ध्यान संभोग क्रिया के ऊपर होना चाहिए, उस समय आपके दिमाग में ये सब बातें चल रही होती है, तो निश्चित तौर पर आपका ध्यान भंग होने की संभावना बहुत अधिक हो जाएगी और उसी ध्यान भंग होने के साथ ही आपके लिंग में आया हुआ तनाव भी भंग होता हुआ दिखाई देगा। और जब यह प्रक्रिया एक दो बार घटित हो जाती है तो आपको खुद के ऊपर ही शंका होना प्रारंभ हो जाता है, खुद के ऊपर ही शक होना प्रारंभ हो जाता है। और यही शंका एक ऐसी ऐसे चक्र को प्रारंभ कर देती है जिसमें आप बस घूमते रहते हैं। और जब सारे दिन वही चीज़ें दिमाग में घूमती रहेंगी कि मुझमें कमी है, मैं अपना भविष्य किस प्रकार बनाऊंगा, मैं अपने परिवार को आगे किस प्रकार बढ़ाऊंगा, तो सामान्य सी बात है कि आप अपने रोज़मर्रा के कार्य पर अच्छी प्रकार से ध्यान नहीं दे पाएंगे, अपनी पढ़ाई अच्छी प्रकार से नहीं कर पाएंगे। और अगर आप किसी चीज़ को ध्यानपूर्वक तरीके से नहीं समझेंगे, नहीं देखेंगे, तो सामान्य सी बात है कि आप आपके दिमाग से उसके निकलने की संभावना बहुत अधिक हो जाएगी, जिसके चलते आमतौर पर ऐसी समस्या से पीड़ित लोग ये शिकायत अधिक करते हैं कि उनके उन्हें याददाश्त की कमी अनुभव हो रही है। रही बात इलाज की, तो उसके बारे में हम आठवें वीडियो में बात करना प्रारंभ करेंगे। तब तक के लिए मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बता देता हूँ, अगर आपकी उम्र 28 या 30 साल से कम है और अगर आपको रात को नींदों में या फिर सुबह उठने के ठीक पहले अपने लिंग में तनाव अच्छी प्रकार से अनुभव होता है, परंतु दिन में अपने लिंग में आप तनाव अच्छी प्रकार से अनुभव नहीं कर पाते, तो निश्चित तौर पर आपको शारीरिक समस्या कम और मानसिक समस्या अधिक है, और वह मानसिक समस्या हो सकती है आपने खुद ही उत्पन्न की हो। खैर छोड़िए, आपको जब मैं उपचार बताऊंगा तो इन विषय के ऊपर और भी अधिक विस्तार से चर्चा करेंगे, परंतु कल का वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि कल के वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि क्या आखिर हस्तमैथुन के चलते वीर्य में शुक्राणु की कमी और वीर्य का पतलापन उत्पन्न हो सकता है। और मैं यहाँ आपको थोड़ा सा हिंट दे देना चाहूँगा, जी हाँ, बिल्कुल उत्पन्न हो सकता है, कोई अर पर नहीं, बिल्कुल उत्पन्न हो सकता है। जानने के लिए कल का वीडियो जरूर देखिएगा। मिलते हैं दोपहर एक बजे। नमस्कार।